Hello traders, Trading Mastery YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप ट्रेंड का आइडेंटिफिकेशन कैसे कर सकते हैं, Price Action के बेस पर आप कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि अब आगे की मूव मार्केट किस ओर देने वाला है, अपसाइड या डाउन साइड। आपको डेली चार्ट में लेवल निकालने नहीं आते हैं, आप बहुत कुछ नहीं जानते हैं, आपको ट्रेंड का आइडेंटिफिकेशन नहीं आता है, आपको सिर्फ इतना तय करना है कि आज intraday के अंदर मार्केट किस तरह का मूव दे सकता है। तो आज के वीडियो में हम इसी के बारे में विस्तारपूर्वक जानने वाले हैं कि किस प्रकार हम मार्केट की मूव को प्रिडिक्ट कर सकते हैं, आसानी से अपना ट्रेड छोटे स्टॉप लॉस के साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं और बिना किसी रिस्क के अपनी ट्रेडिंग को सुधार सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखें। अगर आप भी ट्रेडिंग करते हैं और बहुत कुछ Price Action से रिलेटेड आसान भाषा में और बिना पैसे खर्च किए सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए मार्केट यहाँ ओपन होता है और पहला स्विंग यहाँ पर लगाता है जहाँ से मार्केट रिट्रेस होता है। तो हमें पहला क्या ध्यान में रखना है कि मार्केट पहला मूव किस प्रकार से करता है। मार्केट ने इस प्रकार से मूव किया, अब हम वेट करेंगे पुल बैक लेने के बाद इस हाई को निकालता है या फिर इस प्रकार का Price Action बनता है। दूसरा हम क्या ध्यान में रखेंगे कि अगला मूव कैसे होता है। यहाँ पर देखिए अगला मूव किस प्रकार हुआ, मार्केट ऊपर गया, रिट्रेस किया और हाई को ब्रेक कर दिया, यानी इस पैटर्न को हायर हाइस पैटर्न कहते हैं और ये बुलिश पैटर्न माना जाता है। तो अब हमें क्या कंफर्म हो गया कि मार्केट बुलिश है। और इस प्रकार से जब हम देखेंगे अब इस ए जोन हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया, जो पहला Support जोन था। जब तक इस जोन को ब्रेक करके कैंडल क्लोज नहीं करती है तब तक वो हमारे लिए बुलिश ही रहेगा, तब तक हम कोई नेगेटिव ट्रेंड फाइंड नहीं करेंगे। इतना हमें समझ में आ गया, क्योंकि आज का दिन मेजर ट्रेंड मार्केट का कौन सा है, पुल बैक आते रहेंगे लेकिन मार्केट ओवरऑल ऊपर की ओर जा रहा है। अब हम पेशेंसली बैठे हैं, मार्केट में कोई Price Action नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पर देखिए पहला स्विंग आया यहाँ बना, दूसरा यहाँ बना, तीसरा यहाँ बना। हम अब देख रहे हैं कि मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है, नया हाई बहुत दूर नहीं बन रहा है, लेकिन Price Action अपसाइड का है। यहाँ पर देखिए हैमर कैंडल, जब पॉइंट पे आपको ऐसी कोई कैंडल मिलती है जैसे कि hammer candle, bullish engulfing candle, pin bar, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ से मार्केट का ट्रेंड कंफर्म हो सकता है, यानी फिक्स नहीं होता है। मार्केट में कोई भी चीज़ गारंटीड नहीं होती है कि ऐसा बना तो ऐसा होगा ही, लेकिन ऐसा जब होता है तो प्रोबेबिलिटी इसकी बहुत ज़्यादा होती है कि 80% से ज़्यादा केस में ये अपने फेवर में ही निकल जाएगा। तो अब हम यहाँ पे क्या सोच रहे हैं, हमने पहले देखा कि पहला स्विंग यहाँ लगा, दूसरा स्विंग यहाँ लगा, तीसरा स्विंग यहाँ लगा और यहाँ पर जैसे हैमर कैंडल बनी हमने एक रिस्क लेने के बारे में सोचा। इस कैंडल का लो हमारा प्रोटेक्शन हो गया, यानी हमारा स्टॉप लॉस हो गया, जो कि बहुत ही छोटा है। और हमारा पहला इनिशियल टारगेट रहेगा इस कैंडल का हाई। जब तक इसके हाई के ऊपर नहीं निकलेगा तब तक हम अपना स्टॉप लॉस ट्रेल नहीं करेंगे। जैसे ही निकला फिर हमारा स्टॉप लॉस यहाँ, फिर जैसे ही निकला फिर हमारा स्टॉप लॉस यहाँ, फिर ग्रिल कैंडल का लो हमारा स्टॉप लॉस ट्रेल होता गया और यहाँ पे फाइनली हमारा एग्जिट हो गया, क्योंकि पिछली कैंडल का लो यहाँ पर ब्रेक हो गया, जो कि ग्रीन कैंडल है। रेड कैंडल का लो हमें नहीं कंसीडर करना है। अप ट्रेंड में जा रहे हैं तो ग्रीन कैंडल का लो जैसे ही ब्रेक होगा हम एग्जिट करेंगे और नीचे की ओर आ रहे हैं तो जैसे ही रेड कैंडल का हाई ब्रेक होगा हम ट्रेड से एग्जिट कर जाएंगे। तो इस प्रकार से कैसे हम आराम से बैठे रहे बैठे रहे अपने सेटअप अपने ट्रेड का इंतज़ार करते रहे और हमें यहाँ मार्केट ने बताया कि अब मेरा कंसोलिडेशन यहाँ ख़त्म होने वाला है और आप ट्रेड में घुस जाओ, यहाँ से मैं बड़ी मूव दे सकता हूँ। आगे देखते साथ में बैक टेस्ट करेंगे तो आपको अंदाज़ा लगेगा कि प्राइस को देखते कैसे है, प्राइस स्विंग को किस प्रकार से ऑब्जर्व करते हैं। जैसे हम साइडवेज मार्केट को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि साइडवेज मार्केट को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, मार्केट के ट्रेंड को कैसे कैप्चर करें जैसे हमारे स्टॉप लॉस बहुत ज़्यादा ना हो। बहुत सारे लोग प्रॉफिट तो बनाते हैं, लेकिन जब महीने में तीन से चार दिन पूरा दिन साइडवेज मार्केट निकल जाता है, मार्केट एक रेंज में स्टक हो जाता है, तो वो सारा प्रॉफिट दे देते हैं और बड़ा लॉस कर देते हैं। तो देखते हैं यहाँ पर मार्केट ओपन होता है, हम पहले क्या करेंगे, पहला स्विंग कहाँ लगाया, पहला स्विंग यहाँ लगाया। तो अब हम किस चीज़ के इंतज़ार में है, अब जब मार्केट ने पहला स्विंग इस प्रकार लगाया तो अब हम देखे हैं पुल बैक होने के बाद इस प्रकार से हाई निकालता है या फिर इस प्रकार से लो निकालता है। जब तक हमारे एक ही लेवल यानी ट्रेंड कंफर्म नहीं होता है तब तक हम कोई भी कैंडलस्टिक फॉलो नहीं करेंगे, Price Action का वेट करेंगे। प्राइस हमें कंफर्म होने के बाद ही दूसरा स्टेज आता है कि जब हम कैंडलस्टिक देखेंगे। प्राइस अब एक रेंज में है, इस रेंज में फंस गया। अब हम देखते हैं कि यहाँ से मार्केट या तो इस लेवल को ब्रेक करके नीचे आए तब हम नेगेटिव साइड की कोई कैंडलस्टिक ढूंढेंगे, और या फिर मार्केट यहाँ से बाउंस लेके इस लेवल को निकाल दे तब हम हमारे लिए प्राइस कंफर्म हो जाएगा। लेकिन लोग क्या करते हैं, इसी के अंदर प्राइस की छोटी-छोटी स्पाइक को ढूंढने की कोशिश करते हैं कि मार्केट ऊपर जाएगा नीचे आएगा। लेकिन अब हम इस दिन क्या किया, पूरे दिन इंतज़ार में निकल गए कि मार्केट कहाँ जाने वाला है। मार्केट ने कोई मूव नहीं दी, हमारा कोई ट्रेड नहीं बना। बड़ा लॉस करने से बेहतर है हमें कोई ट्रेड ना मिले। तो इस प्रकार से हम बैठे रहेंगे। इस दिन को देखिए, मार्केट बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हुआ।
पहले मूव को हम कैच करने की कोशिश नहीं करेंगे। पहला मूव हो गया मार्केट का, यानी जहां से Support ले लिया, ठीक है। अब हम क्या देख रहे हैं कि मार्केट किस प्रकार का मूव कर रहा है। यहाँ पर देखिए पहला स्विंग लो लगाया, फिर मार्केट ने स्पाइक दिया, फिर नीचे आने का कोशिश किया, फिर ए स्विंग लगाया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आने का कोशिश किया ए, फिर ऊपर गया, स्विंग हाई ब्रेक हो गया, फिर नीचे आया, फिर ये। अभी तक डे हाई नहीं निकला है, यहाँ पर डे हाई ब्रेक हो गया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर कंसोलिडेट किया, ठीक है। अब हम ट्रेड कहाँ पर करेंगे, यहाँ पर आपको क्लियर दिख रहा होगा कि बुलिश कैंडल फॉर्म हुई है। यहाँ पर प्राइस देखिए पिछला लो ब्रेक नहीं कर रहा है और कंटिन्यू नया हाई बनते जा रहा, लेकिन हमारा की लेवल ब्रेक नहीं हुआ था, तब तक हम कोई एंट्री नहीं लेंगे। यहाँ पर की लेवल ब्रेक हुआ, इसके बाद यहाँ पर जैसे ही दो बुलिश कैंडल बना, तीसरी कैंडल ने हाई ब्रेक किया। ये Candlestick pattern का कौन सी Candlestick pattern कहते हैं, व्हाइट हैमर, यानी व्हाइट शोल्डर पैटर्न किसे कहते हैं, इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। जो बैक टू बैक तीन या तो रेड कैंडल या तीन back to back green candle, तीसरी कैंडल का हाई ब्रेक होते ही, यानी दो कैंडल ग्रीन बनी है हमारे फेवर में, यानी हम ढूंढ रहे हैं कि बुलिश Candlestick pattern हमें कुछ दिखाई दे, तो जैसे ही दूसरी कैंडल का हाई ब्रेक होता है हम ट्रेड में एंट्री लेंगे और एक ही कैंडल में हम बेहतरीन प्रॉफिट बनाएंगे जो पूरे दिन का हमें बेस्ट ट्रेड मिल गया। इसी प्रकार से बेहतरीन, जब तक हमारा की लेवल ब्रेक नहीं होता है तब तक हम ट्रेड में किसी भी प्रकार की जल्दबाजी नहीं करेंगे और अपने सेटअप का आराम से इंतज़ार करेंगे। जब हमारा लेवल निकलेगा हम ट्रेड में घुस जाएंगे, प्रॉफिट होगा बहुत बढ़िया, एसएल होगा, कोई रिग्रेट नहीं होगा क्योंकि हमने कोई गलती नहीं की है। यहाँ पर देखिए ये रैंडम चार्ट उठा के हम साथ में बैक टेस्टेड कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ साथ में आप भी कर रहे हैं, आपको समझ आ जाएगा कि मार्केट को देखते किस प्रकार से है। यहाँ पर देखिए पहला स्विंग हमें ट्रेड नहीं करना है, यानी मार्केट ने इस प्रकार का स्विंग बनाया, अब हम इंतज़ार करना है या तो इस प्रकार से मार्केट निकल जाए या फिर इस प्रकार से ब्रेकडाउन दे दे, ठीक है। यहाँ पर मार्केट गए, यहाँ पर एम पैटर्न बनाया, यहाँ पर ब्रेकडाउन दिया। हम ट्रेड कहाँ करेंगे, यहाँ पर रिटेस्ट होने के बाद जब इस लेवल को निकालता है, यहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग इन्वर्टेड hammer candle दिखाई दे रही होगी, यहाँ हमारी एंट्री रहेगी और इसी कैंडल का हाई हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, यानी आप स्पाइक में निकलेंगे नहीं जब तक स्टॉप लॉस नहीं होगा। ट्रेड में एंट्री लेने के बाद जब हमारा ट्रेड कंफर्म हो जाता है, यानी कंफर्म कब होगा, जब हमारे फेवर में चलने लगता है, यानी हमने पुट ली हमारे फेवर में निकल गया, यानी छोटे-छोटे पुल बैक में हम एग्जिट नहीं करेंगे और जब तक पिछला स्विंग हाई नहीं निकलेगा अब हम नहीं निकलने वाले। इस प्रकार से आप ट्रेड को आइडेंटिफाई करने के बाद बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए मार्केट ने पहला स्विंग बनाया, दूसरे में निकल गया, ठीक है, स्विंग पिछला ब्रेक नहीं हो रहा है और नए हाई बन रहे। अब हम किस चीज़ के इंतज़ार में है? अब हम hammer, bullish engulfing, pin bar, ऐसी कोई भी बुलिश Candlestick pattern ढूंढ रहे हैं ताकि जो हमें बेहतरीन एंट्री दिलवा सके। यहाँ पर देखिए बेहतरीन प्रॉफिट, क्या आपको दिखने में मुश्किल लग रहा है? यहाँ पर लोग पुट ढूंढते रहते हैं, हम ऐसा नहीं करेंगे, हम देखेंगे कि मार्केट मूव किस ओर कर रहा है। यहाँ पर देखिए ओपन होने के बाद पहला स्विंग, दूसरे स्विंग में लो ब्रेक कर दिया। अब इस प्रकार का पैटर्न बना। अब हमारा प्राइस कंफर्म कब होगा? अब पुल बैक लेने के बाद जब दूसरी बार इसको ब्रेक करेगा अब हम एंट्री ले लेंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए ऊपर गया, नीचे आया, लेकिन फिर इसको ब्रेक नहीं किया और हाई को ब्रेक कर दिया। अब हम ट्रेड कहाँ लेंगे? ट्रेड लेंगे बुलिश साइड, जहाँ पर हमें कैंडल मिलेगी। अगर कैंडल आपको लगता है इस हाई के ऊपर ट्रेड ले लेंगे, इसी कैंडल का लो, लेकिन हम कंजर्वेटिव है, जब तक हमारी कैंडल नहीं मिलती हम ट्रेड नहीं लेंगे। तो यहाँ पर कोई कैंडल स्टिक बुलिश नहीं बनी, हमने ट्रेड नहीं लिया। किसी दिन ट्रेड ना लेना बेहतर है। हमने एक्ट कैसे किया, हमारी एनालिसिस जिस टाइप की थी हमने उसी प्रकार से अपना एक्ट किया। यहाँ पर देखिए पूरा साइडवेज मार्केट, यहाँ पर मार्केट ने पहला स्विंग लगाया, नीचे आने के बाद हाई बना, यानी इस प्रकार का प्राइस फॉर्म हुआ। अब ये हमारे लिए की लेवल्स हो गए। अब हम प्राइस कंफर्म कम करेंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल बनेगी, अब हम एंट्री लेंगे। लेकिन इसको ब्रेक करने के बाद यहाँ पर कहीं बियरिश कैंडल बनेगी, अब हम पुट में जाएंगे। लेकिन इस रेंज को हमने मार्क कर दिया और पूरे दिन मार्केट ने किसी भी प्रकार का मूव नहीं दिया। तो हमारे लेवल जब तक नहीं निकलते हैं तब तक हम आराम से बैठे हुए हैं। ट्रेडिंग को बहुत सारे ज्ञानी लोग हैं जो बहुत बड़े ट्रेडर हैं, वो यही कहते हैं ट्रेडिंग का असली नाम वेटिंग ही है। अपने ट्रेड का वेट करना जो जानता है वो प्रॉफिट बना ही लेगा। कितने दिन आप प्रॉफिट नहीं बनाओगे? जब आपको पता है कि प्राइस मेरे फेवर में जा रहा है और आप कॉल साइड में बैठे हुए, एक बार एसएल हिट हो गया, फिर अपने साइड में निकल गया, फिर यहाँ पर कॉल ली, कितनी बार आप प्रॉफिट नहीं बनाओगे? प्रॉफिट आपका बनना तय है जब आप ट्रेंड में फेवर में लग, जब आप ऐसा देख ही रहे हो कि मार्केट ऊपर की ओर जा रहा है और आप कॉल लिए जा रहे हो, कितनी बार आपका ऐसे हिट होगा भाई? नहीं हो पाएगा बहुत बार। आप अंततः प्रॉफिट, यहाँ पर स्विंग नहीं ब्रेक हुआ, यहाँ पर बुलिश कैंडल, आप, आप एक बार चार्ट देखिए, मेरे बात पे यकीन मत कीजिए। जब आपको पता ही चल जा रहा है कि स्विंग आगे का किस ओर बन रहा है, मार्केट के स्विंग दिखा रहे हैं कि पिछला हाई नहीं निकल रहा है और आप पुट ले रहे हो, तो प्रॉफिट बनेगा ना भाई। जब आगे स्विंग नया हाई बना रहा है, पिछला स्विंग लो ब्रेक नहीं हो रहा है और आप बुलिश कैंडल ढूंढ के आप जो भी सेटअप बिलीव करते हो, अगर आप super trend, price action, moving average कोई भी इंडिकेटर यूज करते हो, लेकिन आपने प्राइस को पढ़ लिया कि पिछला स्विंग ब्रेक नहीं हो रहा है और आप कॉल साइड का ट्रेड ढूंढ रहे हो, आपको कुछ भी मिलेगा लेकिन पैसा तो मिलेगा ना मेरे भाई। तो इसी प्रकार से आसानी से आप प्राइस को पढ़ करके बहुत ही बेहतरीन तरीके से, सौ चीज़ों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, न्यूज़ देखने की ज़रूरत नहीं। ये सारे चार्ट हमने देखे, न्यूज़ देखे क्या इन दिनों के? ये 2021 अप्रैल का मैं बैक टेस्ट कर रहा हूँ कि किस प्रकार से हो रहा है। न्यूज़ का हमें कुछ पता है, सारी चीज़ें कैंडल बता रही है ना, प्राइस में दिख रहा है ना कि ये कहाँ जा रहा है, किस प्रकार का मूव करने वाला है, हमें कैसे छोटे स्टॉप लॉस के साथ बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। ये सारी चीज़ें चार्ट में पड़ी होती है, हमें सिर्फ देखने की ज़रूरत होती है। तो आशा करता हूँ बहुत सारी चीज़ें Price Action से रिलेटेड इस स्ट्रेटेजी में आपको सीखने के मिली होगी। मैं फ्री में बहुत सारा कुछ आपको सिखाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ कि आप जितना समझ रहे हैं इतनी मुश्किल चीज़ ये नहीं है। तो मिलते हैं ऐसी ही अगली वीडियो में। अगर आप लाइव अपडेट चाहते हैं Telegram के ऊपर तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहां पर जाके ज्वाइन हो सकते हैं। तो अगली वीडियो में हम ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आएंगे, कुछ नई स्ट्रेटेजी, कुछ नई कैंडलस्टिक, कुछ नई एडवांस पैटर्न पे ऊपर वीडियो बनाएंगे। आप भी कमेंट करके बता सकते हैं ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप अगली वीडियो कौन सी देखना चाहते हैं, आपके मन में कोई सवाल है तो कुछ भी हो आप कमेंट कर सकते हैं, हम इसका समाधान वीडियो के जरिए देने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।